हेलो फ्रेंड्स, आज हम फुल स्लीव जो है उसकी कटिंग कैसे करते हैं। क्या हो जाता है जब भी हम ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं तो अभी हमें फुल स्लीव्स बनानी है, सिंपल स्लीव्स हम बना लेते हैं, लेकिन फुल स्लीव जो है वो कैसे कट करनी है ये मैं आपको सिखाऊंगी। अब देखिए, जब भी हम आर्मोल की कटिंग करते हैं, आर्मोल कटिंग करने के बाद यहाँ पे हमारी ये चौड़ाई निकलती है, तो जो आर्मोल होता है उसी के हिसाब से हमें ये चौड़ाई निकालनी पड़ती है। तो जो भी आप ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं, ब्लाउज़ की कटिंग करने के बाद मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको सिखाऊंगी, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है और इसका आपको प्रैक्टिस करनी है। जब भी हम आर्मोल लेते हैं, आर्मोल लेते हैं तो आर्मोल को जितना हमारा आर्मोल आता है, अभी ये आर्मोल जो लेते हैं ये हम चेस्ट के हिसाब से लेते हैं, तो चेस्ट के हिसाब से हम आर्मोल लेते हैं तो ये एकदम परफेक्ट आ जाता है। लेकिन जो आर्मोल हमारा आता है उसके हिसाब से हम जब स्लीव्स की चौड़ाई लेते हैं वो स्लीव्स भी हमारे एकदम परफेक्ट आनी चाहिए। तो इसीलिए इसका नाप कैसे लेना है, तो इसे आपको इस तरह से नापना है। ये देखिए, इस तरीके से आपको नापना है। ये आता है हमारा साढ़े सात इंच। अभी साढ़े सात इंच आता है तो आपको क्या करना है, ये देखिए, जब भी हम स्लीव्स की कटिंग करना चाहते हैं तो कपड़े को हमें इस तरह से एक बार फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद बंद बाजू जो है वो अपने साइड में हमने ली है और साढ़े सात इंच हमारा नाप आया है तो हमें आठ इंच लेना है। आठ इंच पे आपको मार्किंग करनी है, आधा इंच आपको इसमें मिलाना है। तो यहाँ पे हम आठ इंच पे एक मार्किंग कर लेते हैं। अभी आठ इंच पे मार्किंग करने के बाद आपको स्लीव्स की लंबाई देखनी है। अभी फुल स्लीव्स बनानी है तो आपको फुल स्लीव्स कैसे बनानी है, आपको यहाँ तक नाप लेना है, इस तरीके से ही फुल स्लीव्स बनानी है या आपको चुन्नट वाली स्लीव्स फुल स्लीव्स बनानी है। चुन्नट वाली बनानी हो तो इसमें आपको क्या करते हैं, यहाँ पे आपको आगे के साइड में जो चुन्नट आती है, प्लेटें पड़ते हैं, तो उसके लिए थोड़ा ज़्यादा कपड़ा लेना पड़ता है। जो नॉर्मल यहाँ तक जब भी हम फुल स्लीव्स बनाना चाहते हैं तो यहाँ तक आपको नापना है। उसके बाद आपको थ्री फोर्थ चाहिए तो आप यहाँ तक नापो, इसके जहाँ पे आपको पसंद होगी, जहाँ तक आपको पसंद होगी वहाँ तक आपको नापना है। तो यहाँ पे मैं आपको फुल स्लीव्स बनाना सिखा रही हूँ, तो यहाँ तक आपको नापना है। उसके बाद यहाँ तक नापने के बाद जितनी हमारी लंबाई आती है उतनी आपको रखनी है। ये देखिए, यहाँ पे आपको इसकी लंबाई जो है, लंबाई ज़्यादा लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको लंबाई नापनी है। अभी 19 इंच हमारी लंबाई है, 19 इंच लंबाई है तो हम क्या करेंगे, साढ़े बीस इंच लेते हैं। इसमें आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे एक मार्किंग करनी है।
और ये जो कपड़ा है इसे हमें कट करना है। इसे कट करने के बाद आपको पता चल जाएगा, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर लेते हैं। इससे क्या हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसकी कटिंग कैसे करनी है। यहाँ तक भी हमें सीधा कट करना है। ये देखिए, साइड का जो कपड़ा था उसे हमने कट किया है। अभी साइड का कपड़ा कट करने के बाद यहाँ पे आपको ये देखिए, यहाँ पे आपके जो धागे हैं इसे हल्का सा सीधा कट करना है। जो नीचे का पार्ट है इसे आपको हल्का सा सीधा कट करना है। इससे क्या हो जाएगा, जैसे कम ज्यादा नहीं होगा। अभी यहाँ पे आपको डेढ़ इंच, जो डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है उसे इस तरीके से, इस तरह से मार्किंग करनी है। ये डेढ़ इंच का हमने मार्किंग किया है। उसके बाद आगे का जो हिस्सा है ये हमारी तैयार स्लीव्स आएगी। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, चौड़ाई तो मैंने बता दी है कि कैसे लेनी है। जब हम चौड़ाई ब्लाउज की कटिंग करते हैं, आर्मोल कटिंग कट करते हैं, तो इस तरीके से आपको क्रॉस में नापना है। यहाँ से यहाँ तक जितना हमारा आर्मोल आता है उसमें आपको आधा इंच प्लस करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, जो गोलाई देते हैं स्लीव्स की जो गोलाई होती है ये हम यहाँ पे तीन इंच पे देते हैं, तो हम तीन इंच पे एक मार्किंग करेंगे। अभी तीन इंच पे मार्किंग करने के बाद एक इंच हमें सीधा लेना है। ये देखिए, एक इंच हम सीधा लेते हैं और यहाँ पे हम एक इंच पे मार्किंग करेंगे और एक इंच हम सीधा लेते हैं। इस तरीके से आपको सीधा लेना है। सीधा लेने के बाद इसे आपको क्या करना है, जो आपको बाजू का शेप देना है तो इसे आपको क्या करना है, जैसे जो नए सिलने वाले होते हैं उनके लिए ये बहुत ही शेप देना कठिन हो जाता है। तो इसे आपको क्या करना है, जो एक इंच का हमने मार्किंग किया है और यहाँ पे ये दोनों को आपको क्या करना है, इस तरह से मिलाना है। ये देखिए, ये सीधा है एक इंच और ये सीधा एक इंच, और यहाँ पे आपको इस तरह से सीधे सीधी एक लाइन लगाई है। अभी सीधी एक लाइन लगाने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर के साइड में आधा इंच पे एक मार्किंग करनी है और नीचे के साइड में हमें आधा इंच पे एक मार्किंग करनी है, यानी कि दो इंच, दोनों के बीच में हमें एक इंच का गैप होना चाहिए। ये दोनों के बीच में हमें क्या होना चाहिए, एक इंच का गैप होना चाहिए। तो अब इस तरीके से देखिए, यहाँ पे एक इंच और यहाँ पे एक इंच लिया है और यह दोनों में हमने ये सीधी लाइन लगाई है। लाइन के ऊपर आधा इंच लिया है और लाइन के नीचे के साइड में हमने आधा इंच रखा है। अब इसे आपको क्या करना है, इस तरीके से आपको इसमें से लेके इसमें आपको ज्वाइन करना है। ये देखिए, ये जो शेप है इसमें आपको ज्वाइन करना है। ये हुआ हमारा बैक साइड का शेप। अभी दूसरा जो है फ्रंट साइड का, इसे आपको क्या करना है, यही एक इंच में सीधा लेना है और इसमें से आपको निकाल के ये जो आधा इंच हमने लिया है इसमें आपको ज्वाइन करके यहाँ पे एक इंच में आपको ज्वाइन करना है। तो इस तरीके से आप बाजू का जो शेप है इस तरीके से दे सकते हो, क्योंकि क्या हो जाता है जब हम ये आर्मोल निकालते हैं और यहाँ पे हम बाजू का शेप देते हैं वो ठीक से नहीं आएगा, तो क्या हो जाता है जो हमारे बाजू में या आर्मोल में चुन्नट पड़ जाती है तो बहुत ही ख़राब दिखता है। ये जो ब्लाउज़ है, ब्लाउज़ की फिनिशिंग बहुत ख़राब दिखती है। इसीलिए आपको क्या करना है, इस तरीके से आप जो जब तक आप सीखोगे तब तक इस तरह की इस तरीके से दोगे तो भी आपका बाजू का शेप जो है वो अच्छे से आ जाएगा। अब देखिए उसके बाद आपको इसका बॉटम लेना है। अब इसका बॉटम है हमारा चार इंच, तो हम चार इंच पे एक मार्किंग करेंगे। इसके आगे आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है डेढ़ इंच। तब देखिए यहाँ पे हमारी जो फिटिंग है वो इस तरीके से आएगी। ये देखिए यहाँ पे एक मार्किंग कर लेते हैं। ये जो है ये हमारी फिटिंग की सिलाई है और उसके बाद ये जो आएगा ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन आएगा। ये जो है ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन है और ये जो है ये हमारी साइड जो फिटिंग होती है वो आती है। तो इस तरीके से आपको ये बाजू का शेप जो है इस तरह से देना है। अब देखिए इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम जब कटिंग करते हैं इसे आपको हल्का सा इस तरह से तिरछा लेना है और इस तरह से आपको ये जो फिटिंग की सिलाई यहाँ पे आती है तो इसके ऊपर से कटिंग नहीं करनी है, इसके साथ में जो मार्किंग किया है इसी के ऊपर हमें ये कटिंग करनी है। ये देखिए इस तरह से आपको कटिंग करनी है। अभी ये जो पार्ट है, ये जो गोलाई हमारी, ये गोलाई हमारी बैक साइड की है जो बैक साइड में ज्वाइंट हो जाती है। तो पहले हमें बैक साइड की गोलाई कट करनी पड़ती है। जब भी हम कटिंग करते हैं तो फ्रंट साइड की गोलाई कट नहीं करनी है, हमें पहले बैक साइड की गोलाई जो है वो कट करनी है। अब देखिए इसे हमने इस तरह से कट किया है। अब आपको क्या करना है, ये जो कपड़ा है इसे आपको खोलना है। आप चाहे तो इसे ऊपर के साइड में भी कट कर सकते हो, लेकिन जो नए सिलने वाले होते हैं उनसे क्या हो जाता है, ये डबल कट हो जाता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, इसे अलग करके ही कट करना है। इसे इस तरह से कट कर लेते हैं।
ये देखिए, तो यहाँ पे हमारी ये जो स्लीव्स है ये हमारी बनके तैयार हो गई है। इसकी कटिंग जो है वो मैंने आपको करके दिखाई है। इसी तरीके से आप फुल स्लीव्स की कटिंग जो है वो बना सकते हो। तो बहुत सिंपल है कटिंग करना, बहुत सिंपल है। सिर्फ आपको अच्छी सी प्रैक्टिस करनी है। दो तीन बार आप कपड़े के ऊपर करने से आपका कपड़ा भी खराब हो जाएगा। जो भी नए सीखने वाले हैं उनको क्या करना है, पहले आपको पेपर के ऊपर प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद आपको डायरेक्ट कपड़े के ऊपर प्रैक्टिस करनी है।